तो यार दो वीडियोस हम ऑलरेडी बना चुके हैं NITs के अंदर एमसीए के प्लेसमेंट्स को लेकर, जहां पर मैंने आपके साथ एनआईटी इलाहाबाद के प्लेसमेंट शेयर किए थे, एनआईटी कुरुक्षेत्र और एनआईटी कैलिकट के प्लेसमेंट्स भी शेयर किए थे। लेकिन उन वीडियोस के कमेंट सेक्शन में बच्चे एक ही चीज लिख रहे थे कि भैया जो टॉप NITs हैं उनके प्लेसमेंट्स आप हमारे साथ शेयर करो। तो इस वीडियो में मैं आपके साथ उन सभी NITs के प्लेसमेंट शेयर करने वाला हूं जो उन दो वीडियोज में रह गए थे। तो इस वीडियो में मैं आपके साथ NIT Trichy, Surathkal, Warangal सभी के प्लेसमेंट शेयर करूंगा और वीडियो के लास्ट में मैं आपके साथ ओवरऑल बात करूंगा प्लेसमेंट को लेकर कि किस तरीके के प्लेसमेंट हुए हैं, कितने परसेंट बच्चों का प्लेसमेंट हुआ है, ओवरऑल इस पर हम बात करेंगे। तो हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यार सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि एनआईटी जमशेदपुर के अंदर किस तरीके के प्लेसमेंट्स हुए हैं। तो एनआईटी जमशेदपुर के अंदर टोटल 106 बच्चे थे, जिनमें से 60 बच्चों का प्लेसमेंट अब तक हो चुका है। और यहां पर जो हाईएस्ट पैकेज रहा है वो है 24 सीटीसी और जो एवरेज पैकेज है वो 7 से 8 सीटीसी है और जो लोएस्ट पैकेज है वो 5 सीटीसी है। और अगर मैं आपको इसे परसेंटेज में बताऊं तो टोटल 56% बच्चों का प्लेसमेंट हो गया है जमशेदपुर के अंदर। इसके बाद हम बढ़ते हैं उस एनआईटी की तरफ जिसकी प्लेसमेंट जानने के लिए आप सबसे ज्यादा बेताब हो, यानी कि NIT Trichy के अंदर किस तरीके के प्लेसमेंट हुए हैं। तो यार NIT Trichy के अंदर टोटल 113 बच्चे थे, जिसमें से 76 बच्चों का प्लेसमेंट हो चुका है। और अगर इसे परसेंटेज में देखें तो टोटल 67% बच्चों का प्लेसमेंट अभी हो चुका है। लेकिन इन 67% बच्चों में ऐसा नहीं है कि सभी ऑन कैंपस वाले बच्चे हैं, काफी सारे बच्चे ऐसे भी हैं जिनकी ऑफ कैंपस भी प्लेसमेंट हुई है। लेकिन ऑन कैंपस प्लेसमेंट के कंपैरिजन में ऑफ कैंपस वाले बच्चे काफी कम हैं। अब ऑन कैंपस प्लेसमेंट क्या होता है? ऑन कैंपस प्लेसमेंट में कंपनी जो आपके कॉलेज के अंदर आती है प्लेसमेंट देने के लिए, तो जो आपका कॉलेज के अंदर प्लेसमेंट होता है तो उसे ऑन कैंपस प्लेसमेंट कहते हैं। और जो बच्चे ऑन कैंपस ना लेकर ऑफ कैंपस प्लेसमेंट लेते हैं, यानी कि बाहर कहीं अप्लाई करते हैं किसी कंपनी में जहां पर कॉलेज का कोई रोल नहीं होता, तो उसे हम ऑफ कैंपस प्लेसमेंट कहते हैं। तो इस तरीके से ऑफ कैंपस और ऑन कैंपस मिलाकर यहां पर टोटल 67% बच्चों का प्लेसमेंट हुआ है। और यहां पर जो हाईएस्ट पैकेज है वो है 53 सीटीसी और जो एवरेज पैकेज है वो 12 से 14 सीटीसी है। तो यार वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप एक ऐसे स्टूडेंट हो जो किसी कारणवश एक रेगुलर कॉलेज को ज्वाइन नहीं कर सकते, तो आप वही डिग्री ऑनलाइन कंप्लीट कर सकते हो। लेकिन जब ऑनलाइन की बात आती है तो काफी ज्यादा स्कैम्स की प्रॉब्लम भी बढ़ जाती है। इसलिए आज इस वीडियो में आपको एक ऐसे प्लेटफॉर्म के बारे में बताने वाला हूं जहां से आप अपने लिए एक बेस्ट university चूज कर सकते हो। उस प्लेटफॉर्म का नाम है COLLEGE VIDYA। अब आपको कोई भी यूजी डिग्री करना हो, कोई भी पीजी डिग्री करना हो, आपको जस्ट थोड़ी सी डिटेल्स फिल करनी है। उसके बाद इस प्लेटफॉर्म का एआई मॉडल अपने अकॉर्डिंगली एक सुटेबल यूनिवर्सिटीज की लिस्ट आपको देगा। जितनी भी यूनिवर्सिटीज आपको यहां पर मिलने वाली है वो सभी गवर्नमेंट अप्रूव्ड होंगी। अब यहां से आपके पास दो ऑप्शन होते हैं, या तो आप डायरेक्टली एक्चुअल university official से बात कर सकते हो, या फिर आप दूसरा ऑप्शन चूज कर सकते हो और कनेक्ट हो सकते हो COLLEGE VIDYA experts के साथ ऑडियो या वीडियो counselling के लिए एकदम फ्री में। जो काउंसलर आपको यहां पर मिलने वाले हैं वो एडमिशन से लेकर प्लेसमेंट तक आपके साथ रहेंगे। इसके बाद जो यूनिवर्सिटीज आपको पसंद आ रही हैं उनका आप कंपेरिजन कर सकते हो 30 प्लस फैक्टर्स पर, like fees, approvals, students rating, placement, EMI facility etcetera. एक अच्छा फायदा COLLEGE VIDYA से जुड़ने का यह भी है कि आपको यहां पर EMI फैसिलिटी मिल जाती है, चाहे वो university आपको EMI ऑप्शन देती हो या नहीं देती हो। और बेस्ट पार्ट COLLEGE VIDYA का ये है कि आप यहाँ से डायरेक्टली ऑफिशियल वेबसाइट पर पहुंच सकते हो, जिससे स्कैम्स की प्रॉब्लम लगभग खत्म हो जाती है। आपको यहाँ पर प्लेसमेंट सपोर्ट्स और करियर बूस्टर प्रोग्राम्स भी मिलते हैं, जिनकी कीमत लगभग सिक्स ट्रिपल नाइन तक है, लेकिन आपको ये सब एकदम फ्री में मिलेंगे अगर आप डिस्क्रिप्शन में दी हुई लिंक के थ्रू अभी एडमिशन लेते हो। तो ओवरऑल ये आपके लिए एक वन स्टॉप सॉल्यूशन है अगर आपको कोई भी ऑनलाइन डिग्री करनी है तो। अब आप समझदार हो, सारी लिंक्स मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, तो आप इजीली डिस्क्रिप्शन में जाओ और वहां से जाकर COLLEGE VIDYA को चेकआउट करो। अब इसके बाद हम बढ़ते हैं एनआईटी वारंगल की तरफ। तो यार एनआईटी वारंगल के प्लेसमेंट्स के लिए जो रिकॉर्ड्स मैं यहाँ पर आपको बताने वाला हूं वो सारे रिकॉर्ड मैंने इनकी लिंक्डइन प्रोफाइल से उठाए हुए हैं, क्योंकि जो मतलब बाकी के NITs हैं उनके लिए तो डेटा मैंने मतलब उसी कॉलेज में जो बच्चे पढ़ रहे हैं उनमें से किसी से लिए, लेकिन ये डेटा सारा मैंने लिंक्डइन से ही उठाया है। तो अगर आप चाहो तो वहां जाकर भी चेक कर सकते हो। और ये चीज मैंने आपको इसलिए बताई क्योंकि इन्होंने जो एवरेज पैकेज दे रखा है वो कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लग रहा है थोड़ा ज्यादा दे रखा है, मतलब इतना होता नहीं है, है ना। इन्होंने एवरेज पैकेज दे रखा है 19.96, यानी कि 19 लाख, 19 लाख इतना मतलब एवरेज पैकेज थोड़ा ज्यादा लग रहा है मुझे। तो इसके बाद हम बात करते हैं टोटल कितने बच्चे थे एनआईटी वारंगल के अंदर और इनमें से कितने परसेंट बच्चों का प्लेसमेंट हुआ। तो एनआईटी वारंगल के अंदर टोटल 58 बच्चे थे, जिसमें से 32 बच्चों का प्लेसमेंट हो चुका है। और अगर इसे हम परसेंटेज में देखें तो ये होता है 54%। NIT Suratkal के अलावा मैंने आपको जितने भी NITs के प्लेसमेंट्स बताए हैं वो एकदम एक्यूरेट हैं, यानी कि वहां पर जो बच्चे पढ़ रहे हैं उनमें से किसी एक से मैंने वो डेटा लिया है और आपके साथ शेयर किया है। लेकिन NIT Suratkal का जो डेटा है ना वो थोड़ा बहुत आगे पीछे हो सकता है, क्योंकि जो डेटा मैंने जिस बच्चे से लिया है वो श्योर नहीं है, लगभग मतलब लगभग सही है लेकिन थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है। तो मैं आपको इसके आंकड़े शेयर करता हूं। तो यहाँ पर टोटल 63 बच्चे थे, जिसमें से 40 से 45 बच्चों का प्लेसमेंट अभी हो चुका है। तो यार ये था आपके जो टॉप NITs है उनके अंदर प्लेसमेंट्स का रिकॉर्ड। अब इसे मैं आपको थोड़ा ओवरऑल बता देता हूं। तो यार देखो, जो यहाँ पर परसेंटेज में अगर देखें किसका सबसे अच्छे प्लेसमेंट हुए हैं तो वो हुए हैं एनआईटी कुरुक्षेत्र के। एनआईटी कुरुक्षेत्र में 70 से 80% बच्चों का प्लेसमेंट हो चुका है। और अगर दूसरे नंबर पर देखा जाए तो वो है NIT Trichy, जहां पर 60 से 70% बच्चों का प्लेसमेंट हो गया है। और इसके बाद जो बाकी के NITs बच जाते हैं उनके अंदर 50 से 60% बच्चों का प्लेसमेंट हुआ है या उससे भी कम परसेंट बच्चों का प्लेसमेंट हुआ है। तो यार ये ओवरऑल आंकड़े हैं एनआईटी एमसीए के अंदर प्लेसमेंट के 2023 के अंदर। तो यार इस साल उतने बेहतर प्लेसमेंट नहीं हुए जितने पिछले सालों से होते हुए आ रहे हैं। अगर आप इसे पास्ट से कंपैरिजन करोगे तो कहीं ना कहीं आपको निराशा ही होगी। और इस बार अच्छे प्लेसमेंट ना होने का कारण वही है जो आपको ऑलरेडी मालूम है, रिसेशन की वजह से अच्छे प्लेसमेंट नहीं हुए हैं। उसके अलावा एआई का भी एवोल्यूशन हो रहा है, जिस वजह से कंपनियां उतने लोगों को हायर अब नहीं कर रही हैं, क्योंकि जो बेसिक काम होता है वो ऑलरेडी एआई के द्वारा किया जा रहा है और फ्यूचर में मे बी और भी ज्यादा एआई के द्वारा किया जाए। तो प्लेसमेंट फ्यूचर में किस तरीके के होंगे वो तो मैं आपके साथ इस चैनल पर जरूर शेयर करूंगा, लेकिन इस बार के जो प्लेसमेंट्स थे वो मैंने आपके साथ शेयर कर दिए। और अगर ओवरऑल आप देखो तो पिछले सालों के कंपैरिजन में इस बार उतने अच्छे प्लेसमेंट्स नहीं हुए हैं। तो यार इस बार के प्लेसमेंट्स को लेकर आपकी क्या राय है वो आप मुझे कमेंट में जरूर बताना। और अगर आपके लिए ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव थी तो यार वीडियो को लाइक कर देना। और अगर आप बीसीए कर रहे हो या एमसीए कर रहे हो या एमसीए करना चाहते हो तो ये चैनल आपके लिए काफी ज्यादा यूजफुल साबित होगा, तो इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। हम आपसे मिलेंगे किसी और वीडियो में, जब तक के लिए अपना ख्याल रखना। बाय।